हेलो फ्रेंड्स, क्या आपको बच्चेदानी निकालने के ऑपरेशन के बारे में सलाह दी गई और अब आप ये सोच रहे हैं कि दूरबीन से करवाना चाहिए मुझे ऑपरेशन या हाथ वाला करवाना चाहिए, दोनों में क्या फ़ायदा है, क्या नुकसान है, कैसे किया जाता है और क्यों किया जाता है? तो मैं doctor Sushila Saini, gynaecologist and obstetrician, gynae laparoscopic surgeon, आज आपको बच्चेदानी निकालने का जो ऑपरेशन दूरबीन से किया जाता है वो कब किया जाता है, क्यों किया जाता है, कैसे किया जाता है और उसके क्या फ़ायदे हैं, सारी जानकारी देने जा रही हूँ। तो बने रहिए मेरे साथ पूरे वीडियो में। तो सबसे पहले हम जानेंगे कि बच्चेदानी निकालने का जो ऑपरेशन है उसे कहा क्या जाता है। जब भी बच्चेदानी में कोई प्रॉब्लम क्रिएट होती है और ऐसी स्थिति आती है कि बच्चेदानी को निकाला जाए तो डॉक्टर आपको हिस्टेक्टमी ऑपरेशन एडवाइस करता है। हिस्टेक्टमी का मीनिंग होता है कि यूट्रस को निकालना। हिस्टेक्टमी दो या तीन तरीके से की जाती है, यानी कि एब्डोमिनल हो सकती है और वजाइनल हो सकती है। एब्डोमिनल मीनिंग पेट के रास्ते से या वजाइना से, यानी कि नीचे के वजाइना के द्वारा। जो वजाइना से की जाती है वजाइनल हिस्टेक्टमी नॉर्मली काफ़ी लोग करते हैं, लेकिन सारी स्थितियों में वजाइनल हिस्टेक्टमी पॉसिबल नहीं होती है, इसीलिए पेट से ऑपरेशन किया जाता है। और जो पेट से ऑपरेशन किया जाता है वो भी दो प्रकार से होता है। एक तो चीरा लगा के ऑपरेशन होता है जिसे कि हाथ वाला ऑपरेशन कहा जाता है, और दूसरा होता है दूरबीन के द्वारा, जो कि छोटे छेद बना के ऑपरेशन किया जाता है जिसमें कि चीरा नहीं लगाया जाता है और दूरबीन डालकर पिक्चर स्क्रीन पर देखी जाती है और लंबे इंस्ट्रूमेंट से ऑपरेशन किया जाता है। तो इसको दूरबीन वाला ऑपरेशन कहा जाता है और इसको करने के बहुत सारे फ़ायदे हो सकते हैं, वो हम आपको इस वीडियो में आगे बताने जा रहे हैं। सबसे पहले हम ये जानना चाहेंगे कि आखिर ऐसी कौन सी परिस्थितियां या ऐसी कौन सी बीमारियां हैं जहां डॉक्टर आपको बच्चेदानी निकालने का यानी कि हिस्टेक्टमी ऑपरेशन करवाने की सलाह देते हैं। तो जब भी कोई महिला डॉक्टर के पास बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग की कंप्लेन लेकर या पेट आ, पेट में दर्द लेकर या कोई गांठ की समस्या लेकर जाती है तो डॉक्टर उसका असेसमेंट करते हैं और एक सोनोग्राफी करवाते हैं। तो सोनोग्राफी में अगर हमको ऐसी कोई परिस्थिति मिलती है जैसे कि यूट्रस के अंदर फाइब्रॉइड है, यूट्रस के अंदर एंडोमेट्रियोसिस है, पॉलिप है, कैंसर है, या यूट्रस के अंदर सूजन है, इन्फेक्शन है, और या बहुत ज़्यादा उसका साइज़ बढ़ गया है, तो ऐसी स्थिति में यूट्रस निकालने की सलाह दी जा सकती है। अब आपको ये पता कैसे चलेगा कि आपके ये सारी बीमारियों में से कोई बीमारी है या नहीं है? तो आपको हो सकता है कि डिस्चार्ज ज़्यादा आ रहा हो, हो सकता है महीना ज़्यादा आ रहा हो, आपके पेट में लगातार दर्द बना हुआ हो, सकता है कि महीने के समय आपको बहुत ज़्यादा पेन हो रहा हो, या आपको इंटरकोर्स के बाद में किसी प्रकार की ब्लीडिंग हो रही हो, या आपको बीच में पूरे महीने भर थ्रू आउट स्पॉटिंग हो रही हो, या ड्रॉप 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 ब्लीडिंग आ रही हो। और इसके अलावा ऐसी कोई परिस्थिति बन रही है कि जो आपको एबनॉर्मल लग रही है, यानी कि नॉर्मल नहीं लग रही है और आपको अनकंफर्टेबल फील हो रहा है, तो ऐसी कोई सी भी परिस्थिति यदि हो तो आप डॉक्टर से जाकर सलाह लेंगे तो डॉक्टर आपकी सोनोग्राफी कर कर आपका एग्जामिनेशन करके डायग्नोसिस क्लियर कर देता है कि आपको इनमें से कोई एक बीमारी तो नहीं है।
और यदि आपकी ऐसी कोई बीमारी है जिसमें यूट्रस को बचाया नहीं जा सकता तो ही यूट्रस निकालने की सलाह दी जाती है। दूसरा, यूट्रस निकालने की सलाह उम्र के हिसाब से भी दी जाती है, यानी कि यदि आपकी फर्टिलिटी कंप्लीट हो गई है, यानी कि आपकी फैमिली पूरी हो गई है, आपके दो या तीन बच्चे हो गए हैं और अब आपको और प्रेगनेंसी नहीं चाहिए और आपकी उम्र फोर्टीज़ के ऊपर चली गई है और अब आपको लगता है कि यूट्रस रखने से आपको ज़्यादा समस्या हो रही है बजाय निकालने के, डॉक्टर आपसे डिस्कस करके फिर आपको सलाह देते हैं कि यूट्रस आपके लिए निकलवाना चाहिए या नहीं निकलवाना चाहिए, यानी कि आपको हिस्टेरेक्टमी ऑपरेशन करवाना चाहिए या कोई यूट्रस बचाने वाला ऑपरेशन करवाना चाहिए। तो इस तरीके से जब कोई डिसीजन हो जाता है कि अब आपको हिस्टेरेक्टमी करवानी है, तब हमें ये सोचना पड़ता है कि अब हम हिस्टेरेक्टमी कौन से रूट से करवाएं, यानी कि एब्डोमिनल करवाएं या वजाइनल करवाएं। ये काफ़ी हद तक आपके डॉक्टर पे भी डिपेंड करता है कि उसकी मास्टरी किस टेक्निक में है। कि यानी बहुत से सर्जन होते हैं या बहुत से डॉक्टर होते हैं जो वजाइनल करने में माहिर होते हैं, तो उन्हें लगता है कि मैं वजाइनल सबसे अच्छी करके दूंगा, और बहुत से डॉक्टर हाथ वाला ऑपरेशन करने में एक्सपर्ट होते हैं तो वो हाथ वाला ऑपरेशन सजेस्ट करते हैं। और बहुत से डॉक्टर जैसे कि हम लोग हैं जो दूरबीन के ऑपरेशन के मास्टर हैं, तो हम दूरबीन के ऑपरेशन की सलाह देते हैं। बट हम आपको ये बताना चाहेंगे कि दूरबीन के ऑपरेशन करवाने का क्या फ़ायदा है, हाथ वाले ऑपरेशन के क्या फ़ायदे हैं और वजाइनल ऑपरेशन कराने के क्या फ़ायदे हैं। तो सबसे इम्पॉर्टेंट है कि यदि कोई वजाइनल हिस्टेरेक्टमी प्लान करता है, यानी कि बच्चेदानी के रास्ते से वजाइना से यूट्रस रिमूवल प्लान करते हैं, तो उसमें पेट के ऊपर किसी प्रकार का कोई चीरा नहीं आता है और ऊपर किसी प्रकार का निशान भी नहीं बनता है, नीचे से ही सारा काम हो जाता है और अस्पताल से दो से तीन दिन के अंदर छुट्टी हो जाती है और बहुत ज़्यादा पेन भी नहीं होता है। लेकिन इसका नुकसान क्या हो सकता है, इसमें पेट के अंदर दूरबीन डालकर नहीं देखते हैं, जिससे ये पता नहीं चलता कि पेट के अंदर क्या चल रहा है। लेकिन जब वजाइनल हिस्टेरेक्टमी करते हैं तो उसमें पेट को किसी प्रकार से छेड़ा नहीं जाता, यानी कि पेट के अंदर जाकर देखा नहीं जाता, तो पेट के अंदर क्या बीमारी चल रही है वो पता नहीं चल पाता। सिर्फ वजाइना से जाकर यूट्रस को रिमूव कर दिया जाता है, दैट्स ऑल। इसके अलावा हमें और कोई इन्फॉर्मेशन नहीं मिलती है। दूसरा सबसे जो नुकसान होता है, जो दूसरा सबसे बड़ा कारण हो सकता है कि आपको वजाइनल हिस्टेरेक्टमी नहीं करवानी चाहिए, कि बाई चांस अगर बच्चेदानी के साथ आंतें चिपकी हुई है या पेशाब की थैली चिपकी हुई है, तो हो सकता है कि वो वजाइनल हिस्टेरेक्टमी करते टाइम हमें पता ना चले और उसमें किसी प्रकार की इंजरी हो जाए, चोट लग जाए। वो स्थिति बाद में बहुत कॉम्प्लिकेटेड हो सकती है। इसलिए यदि आपका पहले कोई ऑपरेशन हो रखा है या आपको एंडोमेट्रियोसिस है, आपकी गांठ बहुत बड़ी है और आपको ऐसी कोई परिस्थिति थी कि इसमें पहले कभी टीबी हुआ और जिसमें आंतें चिपकी हुई हो सकती है, तो ऐसी स्थिति में वजाइनल हिस्टेरेक्टमी का डिसीजन ना लें, एब्डोमिनल हिस्टेरेक्टमी करवानी चाहिए।
अब जब हमारे को ये डिसीजन मिलता है कि हमें एब्डोमिनल हिस्टेरेक्टमी करवानी है तो हमें फिर ये चूज़ करना होगा कि हम हाथ वाला यानी चीरे वाला ऑपरेशन करवाएं या इस प्रकार का दूरबीन वाला ऑपरेशन करवाएं जिसमें कि छोटे छेद बनाकर ऑपरेशन किया जाता है। यदि आप चीरे वाला ऑपरेशन करवाएंगी तो उसमें इतना बड़ा चीरा लगेगा, उसमें इतने सारे टाँके आते हैं और उन टाँकों का पकने का, खुलने का और टूटने का खतरा बना रहता है और तीन से चार दिन में अस्पताल से छुट्टी होती है। परहेज़ भी तीन से चार महीने का बताया जाता है, जिसमें कि खांसी, कब्ज़ और वजन भार का परहेज़, स्ट्रिक्ट परहेज़ होता है, वो करना ही पड़ता है। यदि आप वो नहीं करते हैं तो आपको हर्निया बनने की संभावना हो सकती है। और इसी प्रकार टाँकों में बहुत ज़्यादा दर्द भी होता है और उठने बैठने में और बाकी चीज़ों में सब में समस्या क्रिएट होती है। और उसके अंदर भी जब आप चीरे वाला ऑपरेशन करवाते हैं तब भी पेट की पूरी तीन सौ साठ डिग्री जांच नहीं हो पाती है, क्योंकि जितना हिस्सा हमने चीरा लगाया उतने ही हिस्से को हम लोग देख पाते हैं और जो हम लोग देख पाते हैं वो सिर्फ हमारी नेकेड आइज से देख पाते हैं। उसमें ऐसा कोई दूरबीन वाला या माइक्रोस्कोप या कैमरे वाला सिस्टम नहीं होता जिसमें कि हमें कोई एक्स्ट्राऑर्डिनरी बढ़िया विज़न मिल रहा हो या हमें उसमें बहुत अच्छा दिख रहा हो। जो आपकी आंखों से दिख रहा है वो ही दिखाई देता है, तो वो एक नॉर्मल विज़न होता है। इसके साथ ही साथ उसके अंदर बाहर से रुई, पट्टी, गॉज पीस, कई सारी चीज़ें डाली जाती है और धागे लगाए जाते हैं, जो कि बाहर से बहुत सारी चीज़ें अंदर जाने के कारण कोई चीज़ छूटने का भी खतरा बना रहता है और इसके साथ ही साथ इन्फेक्शन का खतरा भी बना रहता है। तो इस प्रकार से आपको हॉस्पिटल में ज़्यादा दिन रुकना पड़ता है, कॉम्प्लिकेशन होने की संभावनाएँ बढ़ जाती है, सर्जरी की क्वालिटी थोड़ी सी कम होती है और इन्फेक्शन होने का खतरा भी बढ़ जाता है। अब जो लास्ट रिसोर्ट बचता है कि हम दूरबीन वाला ऑपरेशन करवाएं, तो दूरबीन वाला ऑपरेशन करने के लिए पेट पर छोटे-छोटे छेद बनाए जाते हैं। एक अम्बिलिकस के पास बनाया जाता है कि जहाँ से कैमरा अंदर जाता है, दो छेद साइड में बनाते हैं जहाँ से कि इंस्ट्रूमेंट अंदर जाते हैं और एक छेद इसके साथ में बनाया जाता है जिससे कि दूसरा डॉक्टर मेन डॉक्टर की सहायता कर सके, यानी कि उसको असिस्ट कर सके। और जब एंडोस्कोप अंदर जाता है पेट के अंदर, तो अंदर पेट का पूरा विज़न यानी कि पूरा पिक्चर इस तरीके से बड़े मॉनिटर के ऊपर, टेलीविज़न के ऊपर आ जाता है। और जो विज़न आता है, आजकल के जो कैमरे हैं वो फोर एच डी फोर के कैमरेज हैं, इसलिए हमें जो विज़न मिलता है वो मैग्नीफाइड व्यू मिलता है, ट्वेंटी टाइम मैग्नीफाइड होता है, यानी कि जो नॉर्मल आंखें देखती है उससे बीस गुना बड़ा दिखता है। एच डी विज़न आता है, फोर के विज़न आता है, यानी कि क्लैरिटी बहुत ज़्यादा होती है, अंदर का एक एक चीज़ हमें अच्छे से दिखती है। और ये जो एंडोस्कोप होता है वो लंबा थर्टी सिक्स सेंटीमीटर लंबा होता है, जिसकी वजह से हम इसके पूरा तीन सौ साठ डिग्री घुमाकर पेट का हर कोना अच्छे से चेक कर सकते हैं। ये देख सकते हैं कि कहीं और कोई बीमारी तो नहीं बन रही है जिसकी वजह से आपको परेशानी हो रही है, और हर कोने की बीमारी को ढूंढ कर निकाला जा सकता है।
और सबसे अच्छी बात है कि विज़न हमें इतना बढ़िया मिलता है कि फोर के विज़न में हम लोग देख के जब सर्जरी करते हैं तो डेफिनेटली सर्जरी की क्वालिटी बहुत अच्छी होने वाली है। तीसरा सबसे इम्पॉर्टेंट फ़ायदा होता है कि हम इसमें पेट पर चीरा नहीं लगता, इसलिए किसी प्रकार की तकलीफ़ नहीं होती है चीरे से रिलेटेड। चौथा फ़ायदा है कि हम बाहरी कोई भी वस्तु अंदर नहीं डालते हैं, यानी कि कोई गौस पट्टी, रुई या टाँका और कुछ भी अंदर नहीं जाता है। सिर्फ बाहर से मेडिकेटेड कार्बन डाइऑक्साइड गैस अंदर जाती है जो कि पेट को फुलाने के काम आती है और अंदर का विज़न क्रिएट करने के लिए डाली जाती है। तो वो स्टैंडर्डाइज्ड गैस होती है जिससे किसी प्रकार का इन्फेक्शन का खतरा नहीं होता है। और जितना भी ऑपरेशन किया जाता है वो एक लेज़र लेज़र जैसे इंस्ट्रूमेंट से किया जाता है कि जो वेसल सीलर होते हैं और जो ऑटोमेटिकली वेसल्स को कोएगुलेट करके यानी खून की नलियों को सील कर देते हैं और फिर उसी से ऑटोमेटिकली कट भी हो जाता है। इसीलिए किसी प्रकार के धागे का इस्तेमाल नहीं किया जाता है, जिससे कि रिकवरी फास्ट होती है। इसके साथ ही साथ इसमें टिश्यू डैमेज बहुत कम होता है, यानी कि किसी प्रकार के क्लैम्प्स यूज़ नहीं किए जाते, टिश्यू को पकड़ा नहीं जाता है, होल्ड नहीं किया जाता है, जिसकी वजह से टिश्यू डैमेज काफ़ी कम होता है और टिश्यू डैमेज कम होने के कारण रिकवरी बहुत फास्ट होती है। तो इस तरीके से दूरबीन के ऑपरेशन में हमें इतने सारे फ़ायदे मिल जाते हैं कि पेट पर चीरा नहीं लगता, निशान नहीं बनता, टाँके नहीं लगते हैं, तो टाँका खुलना, पकना वो सारी समस्याएं ख़त्म हो जाती हैं। अंदर किसी प्रकार का टिश्यू डैमेज नहीं होता है, धागे का इस्तेमाल नहीं होता, बाहर के रुई गौस पीस पट्टी कुछ अंदर नहीं जाता है और इन्फेक्शन का खतरा काफ़ी कम होता है, इसलिए रिकवरी भी फास्ट होती है और एक दिन के अंदर ही अस्पताल से छुट्टी हो जाती है और एक हफ्ते के बाद ही आप अपने नॉर्मल काम पर वापस जा सकते हैं। और विज़न यानी कि क्लैरिटी बहुत ज़्यादा होने के कारण ऑपरेशन का जो प्रिसीजन होता है वो भी बहुत ज़्यादा होता है। और दूरबीन से पूरे यूट्रस को फ्री करके फिर बच्चेदानी के रास्ते से यानी कि वजाइना से डिलीवर आउट कर दिया जाता है और जो कि पूरा यूट्रस को इंटैक्ट निकाला जाता है। लेकिन यदि इसमें कोई यूट्रस का साइज़ काफ़ी बड़ा होता है तो उसको नीचे वजाइना से ही थोड़ा कट करके बाहर निकाल दिया जाता है। और जब भी ऑपरेशन किया जाता है तो आंतों को पूरा अच्छे से एग्जामिन किया जाता है। अगर आंतें चिपकी हुई भी होती है तो उनको सेफ़ तरीके से पहले उनको हटाया जाता है, फिर ऑपरेशन आगे प्रोसीड किया जाता है। इसलिए आंतों में और ब्लैडर के अंदर यानी पेशाब की थैली में किसी प्रकार का डैमेज होने का खतरा काफ़ी हद तक कम हो जाता है। सारी चीज़ें देख कर की जाती है, इसलिए एक्सीडेंट के खतरे भी कम होते हैं। तो अब आप ये जान गए हैं कि सबसे बढ़िया ऑपरेशन दूरबीन वाला ऑपरेशन ही है और आपको वही कराना चाहिए, क्योंकि आपका फ़ायदा उसी में है। क्योंकि हर इंसान ये चाहता है कि मेरी सर्जरी इस तरीके से हो कि मुझे ऑपरेशन से पहले और बाद में भी किसी प्रकार का परहेज़ ना बताया जाए, ऑपरेशन के दौरान मुझे पता ना चले और ऑपरेशन के तुरंत बाद मुझे किसी प्रकार का दर्द ना हो। तो दूरबीन से जब आप ऑपरेशन कराते हैं तो ये सारे फ़ायदे आपको मिलने ही वाले हैं। ये इनबिल्ट बेनिफिट्स हैं जो लेप्रोस्कोपिक सर्जरी के साथ आपको मिलते हैं। तो इसलिए जब भी आपको हिस्टेक्टमी ऑपरेशन एडवाइस किया जाए तो डेफिनेटली आपको लेप्रोस्कोपिक हिस्टेक्टमी चूज़ करनी चाहिए और जो हम लोग एडवाइस करते हैं वो टोटल लेप्रोस्कोपिक हिस्टेरेक्टमी होती है, यानी कि कम्प्लीटली लेप्रोस्कोपिक दूरबीन से किए जाने वाला ऑपरेशन ही करवाना चाहिए। इससे रिलेटेड यदि और कोई सवाल है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ सकते हैं। हम आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।